एक्स बाइक, 29 मोटर्स की फर्स्ट उनिसेक्स इलेक्ट्रिक माउंटेन बाइक, जिसकी स्टेप थ्रू डिजाइन के कारण एई बाइक कीट से लेकर मेन वोमेन तक सब के लिए आइडियल है, बट इस बाइक की खास बात है कि अनलाइक प्रिवियस मॉडेल, इसमें लिथिय मायन बैटरी, और खास कर इसकी क्वालिटी में किसी भी तरह की कमी न रहे, तो इसलिए कंपनी से खुच से ही डिजाइन कर इसे इंडिया में ही मैनुफ्रक्ट्टर किया है, जिसकी यूनिक स्टेप थ्रू डिजाइन, नॉट अल्ली मेंच दिजाइन के लिए जाना जाता अल्ली मेंच दिजाइन के लिए इसमें आपको अलोई का इस्तेमाल देखने को मिलेगी इसी बाइक की टोटल वेट की बात करें, तो इंक्लूडिंग बैटरी इस एक्स बाइक की टोटल वेट है, अराउंड 20 तु 22 केजीज, जबकि इसकी टोटल लोट केपासिटी है, अप्टु 125 केजीज एक्स बाइक को इलेक्रिकल मोशन देने के लिए इसमें 250 वाट की BLDC हब मोटर इंस्टॉल किया गया है, और विचीज इस ए 36 बोल्ट मोटर, जो मैक्सिमाम 32 एनम की टॉर्क पावर जेनरेट करता है, जिसे इसे मैक्सिमाम स्पीड गेंड करने में सिर्फ 4 से 5 सेगन लगता है, और रही बात इसके स्पीड की, तो as usual इसके मैक्सिमाम स्पीड है, only 25 kmph, हलाकि with the help of Pedal Assist, आप इसके मैक्सिमाम स्पीड कुछ अद तक बूस्ट कर सकते हैं, but the sad thing is, the Pedal Assist feature is not included with the buy, so if you want it, you need to buy it separately for 2000 रुपीज, and that will consist 3 levels of Pedal Assist. अनलाइक प्रिवेस मॉडेल्स अब दी कमपनी, X-Bike is powered by a 36 बोल्ट और 12 बेच और लिथियम आइन फॉस्पेड बैटरी, जिसकी खास बात है कि ये चार गोना ज़्यादा चलता है देना लिथियम आइन बैटरी, क्योंकि ये करीब 3000 लाइफ सेकल के साथ आता है, और कमपन जबकि अगर आप इनका 6 बैटरी लेते हैं, तो इसकी रिप्लेस्मेंट कॉस्ट आएगी around 6000 रुपीज, और क्योंकि इस बैटरी को कमपनी ने खुछ से ही डिजाइन और डेबलॉप किया है, तो इसलिए सेप्टी को इन्होंने first priority देते हुए, इसे explosion and fireproof बनाया है, और इसकी advanced battery management system आट तरह की अलग-अलग protection प्रोभाइट करता है, सच अज overcharge protection, over discharge protection, temperature protection, short circuit protection, pre discharge protection, equalization, over current protection और disconnection जैसी 8 अलग-अलग protection वही पर charging की बात करें, तो charging के लिए इसके साथ आपको एक 3A की fast charger प्रोभाइट की जाएगी, इसकी मदद से आप इस 12H battery को सिर्फ 3 घंटे में fully charge कर पाएगे, और एक बार charge होने के बाद, पर charge इसके साथ आपको 70-80 km की range मिलेगी on paddle assist mode, जबकि total mode पर आपको सिर्फ 50 km की range मि आपको 30 km की range मिलेगी, जबकि total mode पर आपको सिर्फ 20 km की range मिलेगी, विल्स की बात करें, तो इसकी overall dimension है 26 inches, जो double wall एलाडीम्स के साथ आता है, और रही बात tires की, तो इसमें 2.17 inches की extra wide, रेल्सर की micro octave tires लगाई गई है, जो खासकर इंडियन सरकों पे better grip प्रोभाइट करने में म इस प्राइज रेंज में 29 मोटर्स की X-Bike एकलौता ऐसा electric bike है, जिसमें dual suspension देखने को मिलती है, जहाँ पे front में एक telescopic suspension के साथ, rear में mono suspension देखने को मिलेगी, जो no doubt rough road पे आपको excellent suspension system provide करेगी, वहीं पे gears and braking system की बात करें, तो X-Bike में आपको 6-speed gear system देखने को मिलेगी, और रही बात brakes की, तो इसमें आपको 160 mm की dual mechanical disc brake देखने को मिलेगी, जो काफी fast and quick responsive है, इसके अलाबा बाइक की handle bar में आपको एक LED display देखने को मिलेगी, जिसमें आप battery status के साथ साथ PS level भी check कर पाएंगे, और एस सब के अलाबा आपको 29 motors की एक खास invisible veil भी provide की जाएगी, जो बाइक में काफी interesting और cool सा दिखता है, और क्योंकि बाइक के साथ mud guards और headlights included नहीं है, तो यह आपको additionally purchase करनी होगी, जहाँ पे mud guards और carrier की combo cost है 1500 रूपीज, जबकि headlights के लिए आपको देना होगा 1000 रूपीज, बट यहाँ पे आपके लिए एक good news है, और good news यह है कि purchasing के time अगर आप InfoTalk MG promo code का इस्तमाल करते हैं, तो प्राइजिंग के time InfoTalk MG promo code का इस्तमाल जरूर कीजिएगा, और आखिर में इसकी pricing की बात करें, तो X-Kids model जो 6H battery के साथ आता है, इसकी cost है 32,000 रूपीज, बट विदाउट gear, जबकि gears के साथ इसकी cost है 37,000 रूपीज, वहीं पे X-bike pro जो 12H battery के साथ आता है, इसकी cost है 42,000 इसकी cost है 47,000 रूपीज, और इसे खरिदने पे इसके साथ आपको 2 सल की warranty मिलेगी on battery, जबकि 1 सल की warranty मिलेगी on overall bicycle, और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इसी बाइक को full payment के साथ खरिदना नहीं चाहते हैं, तो इसके लिए company HDFC powered Easy EMI का option भी दे रही है, इसकी अधर से आप आसान किस्तों में इसी बाइक को खरीद पाएंगे, तो specification और features के इसाफ से देखा जाए, तो bike काफी promising दिख रहा है, खासकर इसकी battery काफी powerful है, और throttle mode पे इसकी range भी काफी अच्छा है, बट कुछ-कुछ चीज़ें इसके साथ included होनी चाहिए थी, जैसे की headlights, PS sensor और mudgarts जैसी X-studies, otherwise ये सब को अगर ignore कर दिया जाए, तो इस bike की performance आपको बिल्कुल भी disappoint नहीं करेगी, तो अगर आप इस e-bike को खरीदना चाहते हैं, तो इसके related सारी जानकारी नीचे आपको description में मिल जाएगी, तो बस यही था 29 Motors की X-bike और इसके related information, I hope ए information आपको अच्छ comment section, so that's it up on this video, thanks for watching.